नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। Shizo Abe जापान के इतिहास में सबसे लंबे समय तक रहने वाले प्रधानमंत्री। इनको 8 जुलाई 2022 को नारा जापान में Tetsuya Yamagami करके एक former Japan maritime self defence force के मेंबर खुले आम हत्या कर दी। तो आज इस वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे कौन है ये Tetsuya Yamagami और इन्होंने Shizo Abe को क्यों मारा। शुरुआत करते हैं दोस्तों, जब ये इंसिडेंट हुआ तब Shizo Abe नारा जापान में एक पार्लियामेंट्री इलेक्शन के लिए कैंपेनिंग कर रहे थे। नारा जापान का लोकेशन आप इधर देख सकते हो। इनको तुरंत नारा मेडिकल यूनिवर्सिटी तक लेके आया गया, पर कुछ देर बाद इनका डेथ हुआ। अब दोस्तों जिन्होंने Shizo Abe को गोली मारा उनका नाम है Tetsuya Yamagami. ये गोली मारने के बाद उधर से भागने की कोशिश नहीं किया, वो उधर ही खड़े रहे, अपना बंदूक नीचे करके सेम टाइम पुलिस आके उन्हें अरेस्ट भी किया। तो कौन है ये यामागामी? Tetsuya Yamagami भी नारा सिटी में रहते हैं। ये पहले Japanese maritime self defence forces में सर्व कर चुके हैं। वैसे Japanese maritime self defence force को आप जापानीज नेवी भी बोल सकते हो। वैसे यामागामी इतना पॉलिटिकली एक्टिव नहीं था। वो 2020 तक एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में काम करता था। कुछ हेल्थ रीजंस की वजह से उधर से रिजाइन किया था। अगर नारा सिटी की बात करें, नारा सिटी भी Shizo Abe की जो पार्टी है द लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी, उन्हें सपोर्ट करते हुए आया है अभी तक। वैसे लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी 1955 से अभी तक जापान में मैक्सिमम टाइम पावर में रहा है। तो दोस्तों नारा सिटी से भी कोई दुश्मनी नहीं है और ये जो यामागामी है ये पॉलिटिकली एक्टिव भी नहीं था, तो फिर क्या वजह है इन्हें मारने का? अब कुछ लोकल रिपोर्ट्स ये कह रहा है दोस्तों, Shizo Abe जब प्रधानमंत्री थे तब उनके कुछ पॉलिसी से यामागामी डिसएग्री करता था और तब से उनके अगेंस्ट यामागामी का गुस्सा था, इसलिए उनको मारा। पर जब पुलिस ने क्वेश्चनिंग किया तो यामागामी ने यह बोला है he had a grudge against Abe, एक ईर्ष्या था, गुस्सा था। क्यों? Because he believed rumors about the former leaders connection to a certain organization. मतलब कुछ रूमर है कि Shizo Abe का कुछ ऑर्गेनाइजेशन से कनेक्शन है जो नहीं होना चाहिए। अब ये ऑर्गेनाइजेशन का नाम क्या है पुलिस रिवील नहीं किया है। अब जो गन यामागामी ने यूज किया वो एक home made double barrel gun था। वैसे जापान में गन कैरी करना वर्चुअली इम्पॉसिबल है क्योंकि जापान में गन लॉस बहुत ही स्ट्रिक्ट है। अब ये सारे डिटेल्स हमें पता चला है दोस्तों NHK से। NHK का फुल फॉर्म है निपोन होसो क्योकाई, इंग्लिश में जापान ब्रॉडकास्टिंग कॉर्पोरेशन, जापान का ओनली पब्लिक ब्रॉडकास्टर है। अब दोस्तों Shizo Abe के बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स। इनका जन्म जापान का कैपिटल टोक्यो में सितंबर 21, 1954 को हुआ था। टोक्यो का सेइके यूनिवर्सिटी से वो ग्रेजुएट हुए 1977 में। इसके बाद यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में यूनिवर्सिटी ऑफ सदर्न कैलिफोर्निया में भी पढ़ाई किया।
आबे एक प्रोमिनेंट पॉलिटिकल फैमिली से बिलोंग करते थे। He was the grandson of Nobusuke Kishi, ये world war second era official जो बाद में प्राइम मिनिस्टर बने थे। किशी के साथ भी एक असैसिनेशन अटेम्प्ट हुआ था, किसी ने उनको स्टैब किया था पर वो सर्वाइव किए। आबे के फादर भी एक पॉलिटिशियन थे, शिंटारो, लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी के एक सीनियर लीडर थे एंड जापानीज गवर्नमेंट में एज ए फॉरेन मिनिस्टर भी रह चुका है। और जैसे मैंने आपको पहले बताया, शिंजो आबे जापान का लॉन्गेस्ट एवर प्राइम मिनिस्टर थे, जिन्होंने 2006 से 2007 तक एंड 2012 से 2020 तक जापानीज प्राइम मिनिस्टर का पोस्ट होल्ड किया। शिंजो आबे की इकोनॉमिक पॉलिसीज काफी फेमस थे और लास्टिंग भी थे। इसे एबेनॉमिक्स कहते थे, जो उन्होंने 2013 में लॉन्च किया था जापानीज इकोनॉमी को रिकवर करने के लिए। शिंजो आबे प्राइम मिनिस्टर बनने से पहले करीब दो डिकेड्स तक जापानीज इकोनॉमी डिफ्लेशन फेस कर रहा था। इनके इकोनॉमिक पॉलिसीज में सबसे इंपॉर्टेंट था गवर्नमेंट स्पेंडिंग। इन्होंने काफी सारे इकोनॉमिक रिफॉर्म्स भी अंडरटेक किए, जैसे कि कॉर्पोरेट टैक्सेस को कट किया, रेड टेप को कंप्लीटली एलिमिनेट किया एंड इकोनॉमी को लिबरलाइज किया। अब रेड टेप मतलब क्या है आपको पता ही होगा। देखिए, एक्सेसिव ब्यूरोक्रेसी या फिर ज्यादा ही रूल्स एंड रेगुलेशंस बोल के चीजों को आगे बढ़ने नहीं देना, इसे रेड टेप बोलते हैं। तो आबे ने क्या किया, ये रेड टेप वाला जो सिस्टम है उसे कंप्लीटली एलिमिनेट किया। अब ये रेड टेप सिस्टम एक हद तक इंडियन ब्यूरोक्रेसी में भी देखने को मिलेगा, आपको पता ही है। नाउ शिंजो आबे का एक प्लेज था दोस्तों, to take back Japan to restore its pre world war second position as Asia's pre eminent power and its economic dynamism of the 1960s। देखिए, वर्ल्ड वार सेकंड में जापान के साथ क्या हुआ ये आप सब जानते हैं। नागासाकी हिरोशिमा में जो न्यूक्लियर बॉम्ब्स गिरे, उससे पहले एशिया में सबसे इंपॉर्टेंट कंट्री था दोस्तों जापान। इनकी इकोनॉमी काफी एडवांस थी। तो शिंजो आबे का एक विजन था कि जापान को वर्ल्ड वार सेकंड से पहले जो कंडीशन था ना उसमें लेके जाएंगे। 2016 में एक स्पीच में इन्होंने बोला था, we should look to the future rather than worry about the present. Present के बारे में ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, हमें फ्यूचर के बारे में सोचना चाहिए। वैसे दोस्तों देखा जाएगा तो शिंजो आबे की जितने पॉलिसीज थे ना वो काफी लास्टिंग थे। अभी भी जापानीज इकोनॉमी में इनकी पॉलिसी का पॉजिटिव इंपैक्ट आपको देखने को मिलेगा। अब जापान ऐसा कंट्री है दोस्तों जो वर्ल्ड वार सेकंड के टाइम पर खत्म ही हो गया था। अब दो एटम बॉम्ब्स गिरेंगे जापान जैसे एक कंट्री में तो आप सोच सकते हो अभी भी उस एटम बॉम्ब का आफ्टर इफेक्ट्स उधर के लोगों में है। इसके अलावा नेचुरल डिसास्टर से भी परेशान है जापान। अर्थक्वेक्स काफी फ्रीक्वेंट है, दो तीन बार सुनामी आ चुका है, एक बार अर्थक्वेक में फ्यूकुशिमा न्यूक्लियर पावर प्लांट में डिस्ट्रक्शन हुआ था। ये सब आपको मालूम है। पर देखिए दोस्तों, ये सबके बावजूद जापानीज इकोनॉमी ने जो इंप्रूवमेंट दिखाया, जो कमबैक दिखाया, वो तो मानना ही पड़ता, क्योंकि ऐसा एक कंट्री जिनको इतने सारे चैलेंजेस फेस करना पड़ा है, वो अभी G seven group of countries का पार्ट है दोस्तों। अब जी सेवन आपको पता ही है, दुनिया के टॉप सेवन इकोनॉमीज है जी सेवन में। जापान के अलावा Canada, France, Germany, Italy, United Kingdom and United States of America जैसे कंट्रीज है। तो अगर जापान आज का जो कंडीशन में पहुंचा है तो उसके लिए शिंजो आबे जैसे प्राइम मिनिस्टर्स का रोल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वैसे शिंजो आबे 2020 में प्राइम मिनिस्टर पोस्ट से रिजाइन किए थे due to some health problems, पर उसके बाद भी वो लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मेंबर थे एंड एक रेप्यूटेड किंग मेकर भी थे। तो दोस्तों finally gun violence in Japan. देखिए जापान में गन वायलेंस काफी रेयर है, इवन पॉलिटिकल वायलेंस भी होते नहीं है, शूटिंग्स तो बिल्कुल अनकॉमन है। तो ऐसा एक न्यूज जब जापान से आया ना, सारे शौक हो गया। पिछले साल में पूरे जापान में केवल टेन शूटिंग इंसिडेंट्स हुए थे, उसमें एक पर्सन का डेथ हुआ था। अब सोचिए दोस्तों, पूरी कंट्री की बात कर रहा हूं, एक साल में केवल टेन इंसिडेंट्स हुआ और एक ही पर्सन का डेथ हुआ शूटिंग्स में। इसका मेन रीजन यह है दोस्तों, जापान में गन्स खरीदना इतना आसान नहीं है। अगर कोई सिविलियंस को वेपन्स खरीदना है, जैसे कि rifles, shotguns etcetera, sporting purpose के लिए या फिर हंटिंग पर्पस के लिए, इसके लिए एक intensive licensing and background check process है। एक तो आपको लाइसेंस मिलना बहुत मुश्किल है, ऊपर से लाइसेंस देने के पहले आपका बैकग्राउंड पूरा चेक किया जाएगा, और इवन पुलिस के पास भी हैंड गन्स रहते हैं। Total number of guns held by civilians in Japan कितना है? 2019 में three lakh ten thousand four hundred थे, मतलब point two five पर हंड्रेड पीपल। ये लोवेस्ट लेवल है अमंग द जी सेवन कंट्रीज। तो दोस्तों दैट्स इट, जो भी हुआ अनफॉर्चुनेट हुआ। ऐसा एक पीसफुल कंट्री में इस तरह एक shooting incident that too with a former prime minister बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं है। अब इसके पीछे का एक्चुअल रीजंस क्या है ये तो हमें बाद में ही पता चलेगा, जब पुलिस इन्वेस्टिगेशंस वगैरह कंप्लीट होगा, वो हमें बताएगा नहीं बताएगा ये भी नहीं मालूम है। तो हमारे लिए बस यही ऑप्शन है, जितने भी इस तरह के रिपोर्ट्स आता है वही सुनते रहने का। तो आई होप आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो। लेक्चर की PDF आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.